हेलो दोस्तों, आपने भी नोटिस किया होगा, हम चाहे कितनी भी मोटिवेशनल वीडियोस देख लें, लेकिन हमारा motivation और एक्साइटमेंट लेवल कुछ टाइम बाद खत्म हो ही जाता है और फिर हम अपने नॉर्मल रूटीन में आ जाते हैं जिसकी हमें आदत होती है। लोग अपनी आदतों से मजबूर होते हैं और उन्हीं आदतों के हिसाब से काम करते हैं। And then they keep complaining why my life is not changing, what can I do to change my life. Listen carefully, don't try to change your life, change your habits and your habits will change your life. आज हम बात करेंगे पांच habits जो आपकी लाइफ पूरी तरह बदल देंगी। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और आज से ही इन Habits को अपने लाइफस्टाइल में अडॉप्ट कीजिए। ये पांच मिनट का वीडियो आपकी लाइफ बदल देगा। First habit, use your left hand to brush your teeth every morning. क्या आपको पता है पूरे वर्ल्ड में रफली 12% लेफ्ट हैंडेड पीपल हैं। ये हैबिट सुनने में थोड़ी वियर्ड जरूर लगी होगी, लेकिन जब आप इस Habits के बेनिफिट देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। अगर आप लेफ्ट हैंडर हैं तो अपने राइट हैंड से ब्रश कीजिए। भगवान ने हमें दो हाथ दिए हैं, लेकिन हम अपने राइट हैंड पे ज़्यादा निर्भर होते हैं। हमारा राइट हैंड बहुत ज़्यादा काम करता है, लेकिन हमने अब तक अपने लेफ्ट हैंड का पोटेंशियल देखा ही नहीं है। मुझे ये एडवाइस मिली एक बास्केटबॉल प्लेयर के इंटरव्यू से। बास्केटबॉल में दोनों हाथों का बैलेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Being good at left hand means a whole new world will be open for you. लेकिन जब भी मैं ये ट्राई करने की कोशिश करता, मेरा माइंड मुझे ये बोलता, नहीं, राइट हैंड से ब्रश करो। और यही वो समय होता है जब हम में से काफ़ी लोग अपने कंफर्ट जोन में आ जाते हैं। हमें हमेशा से ही कंफर्ट जोन में रहना पसंद होता है, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने अपने माइंड को ट्रेन किया लेफ्ट हैंड से ब्रश करने में। देखिए, स्टार्टिंग में ये बहुत मुश्किल था, लेकिन कुछ दिनों बाद ये मेरी हैबिट बन गई और अब तो मुझे ये रियलाइज भी नहीं होता कि मैं लेफ्ट हैंड से ब्रश करता हूँ। This habit has changed me a lot. इस हैबिट से मुझे एक बात समझ आई, अगर कोई पर्सन किसी चीज़ को लेके डिटरमाइंड है तो सच में एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट छोड़ सकता है। इस हैबिट से आप अपने कंफर्ट जोन से भी बाहर आ सकते हैं, क्योंकि ये हैबिट आपके माइंड को इस तरह ट्रेन कर देगी कि आप चाह के भी अपने कंफर्ट जोन में दोबारा नहीं जा सकते। If one is determined enough, he can make a difference. Second habit, say no more than yes. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, आपको हाँ से ज़्यादा ना बोलना सीखना पड़ेगा। आपने जितने भी बड़े बड़े सक्सेसफुल लोग देखे होंगे, सब अपने टाइम की बहुत ज़्यादा वैल्यू करते हैं, इसीलिए वो ऑलमोस्ट सभी चीज़ों के लिए ना बोलते हैं and then they say yes to most important things. अगर आप भी नो बोलना सीख जाते हैं तो आप लोग भी वन परसेंट वाली कैटेगरी में आ जाते हैं। अगर आपको इस कैटेगरी में आना है तो आपको नो बोलना तो सीखना ही पड़ेगा।
अब आप पूछेंगे कि क्या मुझे सब चीज़ों को ना बोलना है? इसका सिंपल आंसर है, आपको उन सभी चीज़ों को ना बोलना है जो आपको आपके गोल की तरफ ना ले जाए। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. मान लीजिए एक महीने बाद आपका एग्जाम है और आपका अब पढ़ाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इतने में आपका फ्रेंड आता है और कहता है चल भाई पार्टी शार्टी करते हैं आज, आज उस वाले क्लब में चलेंगे। लेकिन यहाँ आपको उसे सीधा मना करना है। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते then you are not meant for this one percent category. Third habit, small choices matter a lot in future. एक एग्जाम्पल लेते हैं ये समझने के लिए। अगर मैं आपको दो ऑप्शन दूं तो आप कौन सा ऑप्शन चूज करेंगे, जिसमें कि पहला ऑप्शन है एक रुपये का कॉइन जो हर दिन डबल होता रहे अगले एक महीने के लिए, और दूसरा ऑप्शन है दस करोड़ रुपए। ऑब्वियसली आप दूसरा ऑप्शन चूज करेंगे दस करोड़ रुपए वाला, लेकिन मैं यहाँ पहला ऑप्शन चूज करूंगा जिसमें कि एक रुपए का कॉइन अगले एक महीने के लिए डबल होता रहेगा। पहले पाँच दिनों में एक रुपये बनेंगे सोलह रुपये और दस करोड़ तो उतने ही रहने वाले हैं। दस दिनों बाद मेरे एक रुपये बनेंगे पाँच सौ बारह रुपये और आपके दस करोड़ उतने ही रहने वाले हैं। बीस दिनों बाद मेरे एक रुपये बनेंगे पाँच हज़ार दो सौ बयालीस रुपये और आपके दस करोड़ उतने ही रहने वाले हैं। एक महीने बाद मेरे एक रुपये बन चुके होंगे एक सौ सात करोड़, जो कि आपके दस करोड़ का दस गुना है। इसीलिए छोटी छोटी चॉइसेस बहुत ज़्यादा मैटर करती है लाइफ में। Sometimes we ignore such choices and make a huge mistake. Consistency and discipline. आपको भी पता है कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन कितनी इंपॉर्टेंट है किसी भी काम के लिए। जब हम किसी ऐसे पर्सन को देखते हैं जिसकी बॉडी, मसल्स, एब्स, शोल्डर्स सब एकदम परफेक्ट हैं, तो हम सीधा बोलते हैं पक्का इसने स्टेरॉइड्स लिए होंगे। देखिए ऐसा कुछ कुछ केसेस में होता है, लेकिन यहाँ पे आपको उस पर्सन की कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन की तारीफ करनी चाहिए। कैरी मिनाटी, जिन्हें आज इतनी सक्सेस मिल रही है, क्या आपको पता है कि वो वीडियो डालने में कितने कंसिस्टेंट हैं? अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि what is the difference between Virat Kohli and other cricket players? आप अपना आंसर हमें कमेंट में बताइए। विराट कोहली कंसिस्टेंटली इतनी अच्छी परफॉर्मेंसेस कैसे दे पा रहे हैं? विराट ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि उनकी लाइफ में कोई भी चीट डे नहीं होता, वो कंसिस्टेंटली अपने फिटनेस, डाइट पे हमेशा ध्यान रखते हैं। क्या आपने कभी सुना है कि विराट कोहली ने कभी कोई सीरीज मिस करी हो, वो भी फिटनेस इशू की वजह से या फिर इंजरी की वजह से? आपने ऐसा बिल्कुल नहीं सुना होगा, क्योंकि वो इतने कंसिस्टेंट हैं अपने फिटनेस और डाइट को लेके। Hence whatever you do in your life, be consistent in that. Fifth habit, passive income. Incomes दो टाइप की होती हैं, एक्टिव और पैसिव। हम सभी लोग एक्टिव इनकम के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। क्या आपको पता है आप अपनी एक्टिव इनकम से ज़्यादा पैसिव इनकम से अर्न कर सकते हैं? अब क्वेश्चन आता है कि पैसिव इनकम होती क्या है?
जब पैसा आपके लिए काम करे, आप पैसे के लिए नहीं। चलिए इसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक लॉयर, सीए, डॉक्टर उतना ही पैसा कमाएगा जितना वो काम करेगा, लेकिन अगर आपके पास कोई पैसिव इनकम का सोर्स है तो आप काम करें या ना करें, पैसा आता ही रहेगा। यानी अगर आप दुबई में बीच में बैठ के लेमनेड पी रहे हैं, लेकिन पीछे इनकम भी जनरेट होती जा रही है। एक कॉलेज स्टूडेंट पैसिव इनकम का सोर्स जनरेट करके इंडिपेंडेंट भी बन सकता है एक अर्ली एज से। Always remember, if you are not making money while sleeping, then you will end up working till you die. अगर आपको ये हैबिट्स अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। आपको कौन सी हैबिट अच्छी लगी कमेंट करके अपने व्यूज बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही सेल्फ इंप्रूवमेंट पे वीडियोस पाने के लिए। And finally, thanks for watching this video.